इस कहानी की शुरुआत में हमें चार पांडा बच्चों को दिखाया जाता है। वो सभी ड्रैगन वॉरियर पो के फैंस थे और पो से कुंगफू सीखना चाहते थे। आज उनके गांव में पीच फेस्टिवल था जिसमें पो भी आने वाला था क्योंकि ये पो का होम टाउन होता है। पो के डेड मिस्टर ली भी वहीं थे और फेस्टिवल की तैयारियां कर रहे थे। वो सभी गांव वालों को बता रहे थे कि मेरा बेटा पो एक ड्रैगन वॉरियर है और वो आज यहाँ आ रहा है, लेकिन कोई भी उनकी बातों में इंटरेस्टेड नहीं था। बच्चे भी वहीं ऊपर माउंटेन्स पर थे। जिंग सभी से कहती है कि फेस्टिवल शुरू होने वाला है, हम टाइम पर नहीं पहुंच सकेंगे। तभी नुहाई को एक ठेला दिखता है और वो सभी ठेले पर बैठकर माउंटेन से नीचे आने लगते हैं, लेकिन उस ठेले में ब्रेक नहीं थे, इसीलिए वो बच्चे ठेले को रोक नहीं पाते। वो ठेला पीच के बीच के स्टेचू के पास से निकलता है, जिससे स्टेचू भी नीचे गिरकर लुढ़कने लग जाता है और गांव वालों की ओर आने लगता है। सभी गांव के लोग स्टेचू को आता देखकर वहां से हट जाते हैं। बच्चे भी ठेले से कूद जाते हैं, लेकिन पीच का स्टेचू रुकता नहीं है और खाई में गिर जाता है। स्टेचू और बच्चों की वजह से पूरे गांव में तबाही मच गई थी। तभी पो भी वहां जाता है। सभी बच्चे पो से बात करने के लिए जाते हैं, लेकिन पो गांव वालों की मदद करने के लिए चला जाता है। इसके बाद सभी गांव वाले बच्चों को बहुत डांटते हैं। सभी बच्चे बहुत उदास थे क्योंकि उन्हीं की वजह से फेस्टिवल खराब हो गया था और पीच स्टेचू भी खाई में गिर गया। नुहाई और बाओ अपने रूम में थे। तभी उनके रूम में उनकी दादी माँ आती है। दादी माँ उन्हें समझाती है कि चिंता मत करो, गांव के लोग बहुत जल्दी ये सब भूल जाएंगे। दादी माँ उन्हें सोने के लिए कहती है और वहाँ से चली जाती है। लेकिन तभी नुहाई बाओ से कहती है कि अगर हम पीच के स्टेचू को फिर से गांव में लेकर आ जाए तो गांव वाले हमें माफ कर देंगे। अब वो दोनों जिंग और फेंटोंग को लेकर खाई में चले जाते हैं और पीच को धक्का देकर ऊपर लाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी उनके नीचे की जमीन टूट जाती है और वो एक गुफा के अंदर गिर जाते हैं जहां उन्हें चार स्टेचू दिखते हैं। नुआई वहां एक पत्थर को देखती है जिसके ऊपर लिखा था कि यह चार वॉरियर्स का मंदिर है। वो statue blue dragon, red phoenix, white tiger और ब्लैक टर्टल के थे। नुआई सभी से कहती है कि कोई किसी चीज को मत छूना, लेकिन बाओ एक स्टेचू से अपना बम खुजाने लगता है। तभी एक आवाज आती है और सभी स्टेचू की आंखें चमकने लगती है। उनमें से अलग अलग कलर की एनर्जी निकलती है जो चारों बच्चों के अंदर चली जाती है। सभी बच्चे बहुत डर जाते हैं और गुफा से निकलकर भाग जाते हैं। उन्हें दूर से एक हिरण देख रही थी। वो देखती है कि जैसे ही बच्चे उस गुफा से बाहर निकले उस गुफा का गेट बंद हो गया। अब सभी बच्चे अपने घर आ गए थे और वहाँ उस गुफा के बारे में बात कर रहे थे। तभी नुहाई के हाथ चमकने लगते हैं और एक एक करके सभी के हाथ चमकने लगते हैं। बाओ ये देखकर चिल्ला देता है, जिससे उसकी दादी माँ रूम में आ जाती है, लेकिन वो सभी अपने हाथ छुपा लेते हैं। दादी माँ उन्हें इतनी रात तक जागने के लिए डांट रही थी।
अब दादी माँ वहाँ से चली जाती है। बच्चों को समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। इसके बाद हमें उस हिरण को दिखाया जाता है जो उसके ग्रुप की लीडर जे टस्क के पास आ जाती है और उससे माफी मांगने लगती है, क्योंकि उससे पहले ही गुफा को उन बच्चों ने ढूंढ लिया था। तभी हमें जिंदियाओ को दिखाया जाता है जो उस हिरण की बातें सुनकर बहुत खुश होता है और उस हिरण को मारने का ऑर्डर दे देता है। जे टस्क जिंदियाओ से कहती है कि आप मुझे उस गुफा को ढूंढने का मौका दीजिए। जिंदियाओ जे टस्क को परमिशन दे देता है। अगले दिन सभी बच्चे दादी माँ की लाइब्रेरी में चार वॉरियर्स के बारे में ढूंढने के लिए जाते हैं। दादी माँ एक स्क्रॉल से पढ़कर उन सभी को चार वॉरियर्स की कहानी सुनाती है। दादी माँ कहती है कि आज से एक हजार साल पहले blue dragon, red phoenix, white tiger और ब्लैक टर्टल नाम के चार वॉरियर थे। एक दिन उन्हें पता चला कि पवित्र कूप स्रोत खतरे में है, जिसमें बहुत सारी पावर्स थी। एक डेविल कुंफू मास्टर उस पावर को हासिल करने की सोच रहा था, लेकिन फिर चारों वॉरियर्स ने उसे हरा दिया और पवित्र कूप को एक गुफा में छुपा दिया, जिसके बारे में किसी को पता नहीं था। ये सुनकर सभी बच्चे पो के पास जाते हैं और पो से उन्हें कुंफू सिखाने के लिए कहते हैं। बच्चे पो से कहते हैं कि यूनिवर्स ने हमें कुंफू मास्टर बनने के लिए चुना है, इसीलिए आपको हमें कुंफू सिखाना ही होगा। लेकिन वो उनकी बातों पर विश्वास नहीं करता और उन बच्चों से बचकर वहां से भागने लगता है। वो अपने घर के गेट के पास जाता है, तभी मिस्टर ली गेट खोल देते हैं, जिससे पो टकरा जाता है और बेहोश हो जाता है। तभी उसके सपने में मास्टर हुए आते हैं जो उसे बताते हैं कि यूनिवर्स ने तुम्हें उन बच्चों को सिखाने के लिए चुना है। लेकिन पो उगवे से कहता है कि वो बच्चे बहुत शैतान है और सिखाने लायक नहीं है। उगवे कहते हैं कि तुम भी जब कुंफू सीखने आए थे तब तुम भी ऐसे ही थे। पो उगवे से कहता है कि मुझे तो कुंफू आपने और मास्टर शिफू ने सिखाया था, मैं आपके जैसा कुंफू उन्हें कैसे सिखा सकता हूँ। उगवे कहते हैं कि तुम उन बच्चों को हमारे जैसा नहीं सिखा सकते, पर तुम उन्हें हमसे बेहतर सिखा सकते हो। तुम्हारी गाइडेंस के बिना वो बच्चे मुरझा जाएंगे। इतना कहकर मास्टर उगवे वहां से चले जाते हैं। उसी रात हम देखते हैं कि चारों बच्चे पो के पास उससे कुंफू सीखने के लिए आ रहे थे, क्योंकि पो अगले दिन गांव से जाने वाला था। तभी बच्चों के सामने जेड टस्क अपने साथियों के साथ आ जाती है और बच्चों को पकड़कर टेम्पल वाली गुफा के गेट के पास लेकर जाती है। जेड टस्क नुहाई से गुफा का गेट खोलने के लिए कहती है, लेकिन नुहाई उसे कहती है कि अगर मुझे गेट खोलना आता तो भी मैं नहीं खोलती। अब जेड टस्क बच्चों को डराने की कोशिश करती है, तभी वहाँ पो आ जाता है। वो जेड टस्क से बच्चों को छोड़ने के लिए कहता है, लेकिन जेड टस्क पो के ऊपर अटैक कर देती है। पो जेड टस्क के साथियों के साथ लड़ने लगता है और उन्हें हरा देता है। सारे हिरण पो को मारने की कोशिश करते हैं, तभी एक हिरण जिंग को पकड़ लेता है। अब पो हिरण को मारना बंद कर देता है, तभी सारे हिरण मिलकर पो को मारने लग जाते हैं। पो को मार खाते हुए देखकर बच्चों को काफी गुस्सा आ जाता है, जिससे उनके अंदर की पावर जाग जाती है और वहाँ एक ब्लास्ट होता है। सभी बच्चों के ऊपर चार वॉरियर्स की शेडो दिख रही थी, जिसे देखकर सभी हिरण वहाँ से भाग जाते हैं। पो भी ये देखकर चौंक जाता है। पो उन बच्चों के पास जाता है और उनसे कहता है कि तुम मुझसे कुंफू सीख कर ही मानोगे।
सभी बच्चे सुनकर बहुत खुश हो जाते हैं। अगले दिन पो सभी बच्चों को जगाता है। बच्चे बहुत शैतान थे, लेकिन कुंफू सीखने के लिए एक्साइटेड थे। नुआई कुंफू सीखने के लिए सबसे ज्यादा एक्साइटेड थी। वो पूरी रात नहीं सोई थी और कुंफू के बारे में research कर रही थी। पो उनके जोश को देखकर बहुत खुश होता है। पो सभी बच्चों को एक माउंटेन के ऊपर बने घर में लेकर जाता है, जिसकी हालत बहुत खराब थी। वो उस घर के अंदर जाते हैं। अंदर से वो और भी ज्यादा टूटा हुआ था, लेकिन वो लोग उस पर ध्यान नहीं देते। पो उनकी ट्रेनिंग स्टार्ट कर देता है। पो कहता है कि एनर्जी मिलना बहुत मुश्किल होता है, पता नहीं तुम्हें कैसे मिल गई। नुआई पो से पूछती है कि आपको ये एनर्जी कैसे मिली थी। पो कहता है कि मुझे एनर्जी मरकर आत्माओं की दुनिया से जिंदा लौटकर मिली थी और मास्टर उगवे को एनर्जी दिव्य आड़ू के पेड़ से मिली थी। अब पो सभी बच्चों को अपनी एनर्जी दिखाता है। सभी उसे देखकर हैरान हो जाते हैं। इसके बाद पो बच्चों से कहता है कि तुम सभी बच्चों में बहुत ही ज्यादा एनर्जी है जिस पर तुम्हें काबू पाना सीखना होगा। वो सभी को उनकी पावर्स और उसका काम बताता है। इसके बाद हमें एक टेम्पल दिखाया जाता है जिसे स्वर्ग की ओर जाने वाला प्लम ब्लॉसम का टेम्पल कहा जाता था, जहां हमें जिंदियाओ को दिखाया जाता है जो बहुत बूढ़ा था और लंगड़ाकर चल रहा था। वो उस टेम्पल का मास्टर था। वो अपने शिष्यों को उसके लंबे समय तक जवान रहने का राज बता रहा था। तभी उसे वहाँ जेड टस्क दिखाई देती है। वो अपने शिष्यों से कहता है कि मुझे अभी जाना होगा। फिर वो वहाँ से जेड टस्क की ओर जाने लगता है। चलते चलते वो जवान हो जाता है और उड़कर अपने बेस पर चला जाता है, जहाँ जेड टस्क उसका इंतजार कर रही थी। जिंदियाओ से कहता है कि तुम मेरे टेम्पल में क्यों आई हो? मैं नहीं चाहता कि तुम्हें कोई भी मेरे साथ देखे। जे टस्क जिंदियाओ को बताती है कि मैंने पायस चेन का पता लगा लिया है। जिंदियाओ उसकी बात सुनकर बहुत खुश होता है और उसे पूछता है कि वो कहाँ है। जे टस्क उसे बताती है कि वो एक गुफा के अंदर रहता है, आप कहो तो मैं उसे लेकर आ जाऊं। जिंदियाओ जे टस्क से कहता है कि मैं खुद मेरे पुराने दोस्त को लेने जाऊंगा। अगले दिन हम देखते हैं कि सभी बच्चों ने ट्रेनिंग सेंटर को ठीक कर लिया था। वो पो को वहां लेकर जाते हैं। पो ट्रेनिंग सेंटर को देखकर बहुत खुश होता है। नुआई पो को ट्रेनिंग के लिए लगाए सामान दिखाती है। वो बहुत जल्दी जल्दी बोल रही थी, इसीलिए पो से अपना ध्यान एक जगह केंद्रित करने के लिए एक लंबी सांस लेने को कहता है। नुआई लंबी सांस लेती है और उसे बहुत अच्छा लगता है। अब पो उन सभी की ट्रेनिंग स्टार्ट कर देता है। वो सभी को कुंफू की बेसिक प्रैक्टिस करवाता है। सभी बच्चे पूरा मन लगाकर कुंफू सीख रहे थे। उन्हें ट्रेनिंग करते हुए एक हफ्ता हो गया था। वो सब बहुत खुश थे। पो बच्चों से कहता है कि मैं कल चार वॉरियर्स के बारे में research करूंगा, शायद कुछ ऐसा मिल जाए जिससे हम तुम्हारी एनर्जी को कंट्रोल करना सीख जाएं। अब हमें एक गुफा में पायसियन को दिखाया जाता है जो कुछ लिख रहा था। तभी उसे गुफा के अंदर किसी के आने का एहसास होता है। वो अपनी छड़ी को उठाता है। तभी जेड टस्क अपने साथियों के साथ पायसियन के ऊपर अटैक कर देती है। पायसियन बहुत पावरफुल था। वो अपनी पावर से सभी को हरा देता है। तभी वहाँ जिनजियाओ आ जाता है। पायसियन उसे देखकर उसे रेस्पेक्ट देता है और उसके सामने झुकता है, क्योंकि उसे पता नहीं था कि एक टेम्पल का मेन मास्टर इतना बुरा हो सकता है। इसके बाद जिंदियाओ पायसियन की एनर्जी को अपने अंदर खींच लेता है। पो चार वॉरियर्स के बारे में रिसर्च करने के लिए दादी माँ की लाइब्रेरी में आ गया था। दादी माँ उसे लाइब्रेरी में छोड़कर चली जाती है। दादी माँ पो से कहकर जाती है कि लाइब्रेरी में तोड़फोड़ मत करना, लेकिन पो रिसर्च करते हुए सभी स्क्रॉल्स को बिखेर देता है, फिर भी उसे कुछ नहीं मिलता। सभी बच्चों की स्कूल से छुट्टी हो गई थी और वो बाजार से निकल रहे थे, तभी उन्हें एक मैसेज डक दिखता है जो ड्रैगन मास्टर पो को ढूंढ रहा था, क्योंकि वो पो को एक मैसेज देना चाहता था। दरअसल कुछ डाकुओं ने वुरान गांव पर अटैक कर दिया था, इसीलिए वहां के इंस्पेक्टर ने पो से मदद मांगी थी। बच्चे डक को बताते हैं कि हम ड्रैगन मास्टर पो के स्टूडेंट्स हैं, हम उनके पास मैसेज पहुंचा देंगे। ये सुनकर डक बच्चों को मैसेज दे देता है। नुआई मैसेज लेकर सभी बच्चों से कहती है कि दोस्तों ट्रेनिंग से हमारी पावर्स बाहर नहीं आई है, लेकिन जब हम उन हिरण से लड़ रहे थे तो हमारी पावर्स बाहर आ गई थी। ये यूनिवर्स चाहता है कि हम उस गांव में जाकर उन डाकुओं से लड़े जिससे हमारी पावर्स बाहर आ सके। सभी बच्चे नुआई की बात सुनकर बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं, लेकिन फेंटोंग सभी से कहता है कि यह सब गलत है, हमें यह मैसेज मास्टर पो को देना होगा। अब सभी बच्चे ये मैसेज पो को देने के लिए उसके घर जाते हैं, लेकिन पो आ नहीं था। नुआई अब सभी को लेकर वुरान गांव में चली जाती है। पो अपनी रिसर्च कर रहा था, लेकिन उसे कुछ नहीं मिला था, इसीलिए वो हार मानकर नीचे बैठ जाता है। वो एक अलमारी से टकरा गया था, तभी अलमारी के ऊपर से एक स्क्रॉल गिरता है जिसमें चार वॉरियर्स के बारे में लिखा हुआ था। तभी दादी माँ लाइब्रेरी में आ जाती है और लाइब्रेरी की हालत देखकर पो को वहां से बाहर निकाल देती है। पो स्क्रॉल को लेकर ट्रेनिंग सेंटर पर जा रहा था, तभी मार्केट में मैसेंजर डक पो को देख लेता है। वो पो को रोककर उसे पूछता है कि आपके स्टूडेंट ने आपको मैसेज दे दिया ना? पो मैसेज के बारे में डक से पूछता है तो डक उसे सब कुछ बता देता है। पो समझ आता है कि बच्चे उसे बिना बताए वुरान में डाकुओं से लड़ने के लिए चले गए हैं। वुरान में डाकू लोगों को लूट रहे थे, तभी सभी बच्चे वहां पहुंच जाते हैं। वो सभी डाकुओं के सामने जाकर उन्हें रुकने के लिए कहते हैं। सभी डाकू बच्चों को देखकर हंसने लग जाते हैं। उन्हें हंसता हुआ देखकर जिनको गुस्सा आ जाता है और वो डाकुओं के ऊपर पत्थर फेंकती है, जिससे डाकुओं को गुस्सा आ जाता है और अपने हथियार निकालकर बच्चों की तरफ आने लगते हैं। बच्चे अपनी एनर्जी को बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन कुछ नहीं होता, इसीलिए वो सभी बहुत डर जाते हैं। तभी नुहाई को ब्लू ड्रैगन दिखाई देता है जो उन्हें गली की ओर जाने का इशारा करता है। नुहाई सभी से गली की ओर जाने के लिए कहती है। सभी भागकर गली में चले जाते हैं। डाकू भी उनका पीछा करते हैं। गली आगे से बहुत छोटी हो जाती है, जिसमें से बच्चे तो निकल जाते हैं, लेकिन डाकू वहीं फंस गए थे। बच्चे और आगे जाते हैं तो उन्हें एक और डाकू मिलता है। वो डाकू बाओ और जिंग को पकड़ लेता है और नुआई को लात मारकर गिरा देता है। नुआई डर जाती है, तभी उसे पो की बात याद आती है। वो एक गहरी सांस लेती है जिससे उसका मन शांत हो जाता है। अब उसे उसकी एनर्जी महसूस होने लगती है। वो अपनी एनर्जी से डाकू के ऊपर अटैक करती है और डाकू डरता हुआ पीछे की दीवार से टकराता है। ये सब पो भी देख लेता है। पो ये देखकर चौंक जाता है, लेकिन बहुत खुश भी होता है।
अब पो सभी डाकुओं को मारता है और फिर बच्चों को डांटता है। नुआई पो से कहती है कि ऐसा मेरा आइडिया था, इसमें इनका कोई दोष नहीं है। पो नुआई से बहुत खुश होता है क्योंकि उसे अपनी पावर्स को यूज करना आ गया था और वो अपनी गलती भी मान रही थी। पो नुआई से पूछता है कि तुमने कैसे किया, तो नुआई पो को बताती है कि मैंने एक गहरी सांस ली जैसा आपने सिखाया था और उसके बाद मुझे एनर्जी का एहसास होने लगा। पो यह सुनकर बहुत खुश होता है। अब हमें जिन दियाओ को दिखाया जाता है जो पाइस चेन की एनर्जी लेकर और भी ज्यादा पावरफुल हो गया था। अगले दिन पो सो रहा था, तभी उसे एक सपना आता है जिसमें वो आसमान में उड़ रहा था। तभी उसके ऊपर एक रेड ड्रैगन अटैक करता है। तभी एक ब्लू ड्रैगन आकर पो को बचा लेता है, लेकिन ड्रैगन की पूंछ से टकराकर पो जमीन पर गिर जाता है, जहां उसे उगवे मिलते हैं। उगवे पो को कहते हैं कि समझ नहीं आ रहा कि तुम अभी तक उन चार वॉरियर्स के टेम्पल में क्यों नहीं गए। उगवे कहते हैं कि कोई बुरी एनर्जी अटैक करने वाली है, अगर उसे रोका नहीं गया तो वो सब कुछ खत्म कर देगी। पो उगवे की बातों का मतलब पूछने लगता है, लेकिन उससे पहले ही उगवे वहां से गायब हो गए थे। अब पो भी जाग जाता है। पो सभी बच्चों को टेम्पल वाली गुफा के गेट के पास लेकर जाता है। जिंग ने गुफा का एक मैप बनाया था जो उसने पो को दिया था, लेकिन उससे पो को कुछ भी समझ नहीं आता। पो बच्चों से पूछता है कि तुमने पहले गेट कैसे खोला था। बच्चे बताते हैं कि गेट पीच के स्टेचू से टूट गया था, लेकिन अब हम ऐसा नहीं कर सकते। पो उस गेट को खोलने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो गेट नहीं खुलता। पो हार मान लेता है और बच्चों से कहता है कि तुम कोशिश करो। नुआई सभी से कहती है कि आसपास कोई लीवर या बटन ढूंढो, हमें कुछ तो जरूर मिलेगा। फैंटोंग गुफा के गेट पर हाथ रखता है तो उसके हाथों से गेट चमकने लगता है। अब सभी बच्चे अपना हाथ गेट पर रखते हैं जिससे गेट खुल जाता है। अब सभी लोग गुफा में चले जाते हैं। जे टस्क उन सभी को अंदर जाते हुए देख लेती है और उनके पीछे चली जाती है। पो टेम्पल को अंदर से देखकर चौंक जाता है। वो सभी पानी के कुंड के सामने खड़े थे। तभी कुंड के पानी से कुछ पत्थर बाहर निकलते हैं जो एक बॉक्स तक जाने के लिए रास्ता बना रहे थे। वो सभी बॉक्स को देखकर चौंक जाते हैं। पो बॉक्स के पास जाकर उसे खोलता है। बॉक्स के अंदर एक स्क्रॉल था। पो उसे खोलकर देखने ही वाला था, तभी जे टस्क एक रस्सी से स्क्रॉल को पकड़कर खींचती है, लेकिन पो स्क्रॉल को नहीं छोड़ता। पो के वजह से रस्सी टूट जाती है। स्क्रॉल और पो दोनों नीचे गिर जाते हैं। बाओ स्क्रॉल को कैच कर लेता है, लेकिन जेड टस्क फिर से स्क्रॉल को छीन लेती है। सभी लोग जेड टस्क से स्क्रॉल लेने की कोशिश करते हैं, तभी जेड टस्क नुहाई के ऊपर एक पिलर गिरा देती है। पो और बाओ नुहाई को बचाने के लिए जाते हैं, लेकिन पो नहीं पहुंच पाता। नुहाई जिंग और बाओ के ऊपर पिलर गिर जाता है, लेकिन बाओ अपनी पावर से सभी को बचा लेता है। उसने सभी के ऊपर एक शील्ड बना दी थी जिससे वो सब बच गए थे। पो उन सभी को जिंदा देखकर बहुत खुश होता है। अब वो सभी गुफा के बाहर आ जाते हैं। नुआई दुखी थी क्योंकि उन्होंने स्क्रॉल खो दिया था। तभी फेंटोंग सभी को स्क्रॉल दिखाता है। जे टस्क से लड़ाई के वक्त उसने स्क्रॉल को मैप के स्क्रॉल में बदल दिया था। सभी स्क्रॉल को देखकर बहुत खुश होते हैं। फेंटोंग स्क्रॉल को खोलता है, लेकिन वो खाली था, उसमें कुछ नहीं लिखा था।
जे टस्क मैप वाला स्क्रॉल जिंदियाओ को जाकर देती है। जिंदियाओ स्क्रॉल को खोलता है तो उसे मैप दिखता है। वो जे टस्क पर बहुत गुस्सा होता है और जे टस्क से कहता है कि तुम भी कुछ काम की नहीं हो, मुझे अब याओ गोई को बुलाना पड़ेगा। सभी बच्चे पो के साथ लाइब्रेरी में स्क्रॉल को दादी माँ को दिखाने के लिए लाते हैं। दादी माँ पो को अंदर नहीं आने देती है क्योंकि पिछली बार उसने पूरी लाइब्रेरी बिखेर दी थी। पो लाइब्रेरी के बाहर था तभी उसे वहाँ मेमे दिखती है। मेमे पो को गाँव में होने वाले नाटक के बारे में बताती है। दादी माँ भी स्क्रॉल को देखती है लेकिन उसमें कुछ नहीं लिखा था, इसीलिए वो कहती है कि पुराने मास्टर्स मैसेज को छिपाने के लिए बहुत सारे तरीके जानते थे। दादी माँ स्क्रॉल को सेफ जगह रखने के लिए कहती है लेकिन नुआई दादी माँ से स्क्रॉल ले लेती है। बाहर मेमे पो को नाटक करके बता रही थी, तभी मास्टर ली और सभी बच्चे भी आ जाते हैं। मेमे सभी से कहती है कि तुम्हारे मास्टर पो मेरे साथ एक नाटक करने वाले हैं। मिस्टर ली भी यह बात सुनकर बहुत खुश हो जाते हैं। मेमे पो से कहती है कि तुम्हारे साथ तुम्हारे स्टूडेंट भी नाटक में भाग लेंगे। सभी बच्चे भी नाटक के लिए राजी हो जाते हैं। तभी पो को अपने डेड मिस्टर पिंक की आवाज सुनाई देती है। पो आवाज सुनते ही गांव के गेट की तरफ भागता है और मिस्टर पिंक को गले से लगा लेता है। मिस्टर पिंक भी पो के नाटक की खबर सुनकर वहां आए थे। पो को मिस्टर पिंक के गले लगते देख मिस्टर ली उदास हो जाते हैं। अब हमें जिंदियाओ को दिखाया जाता है जो अपने चेस्ट पर एक बेच लगाता है और उसकी पावर से एक पोर्टल खोलता है। पोर्टल में से एक मोस्टर निकलता है। जिंदियाओ अपने गार्ड्स को मोस्टर से लड़ाता है और चेक करता है कि वो पावरफुल है या नहीं। मोस्टर सभी गार्ड्स को मार देता है। वो जिंदियाओ से पूछता है कि तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया है। जिंदियाओ से बताता है कि तुम्हें पांडा बच्चों से इसको लेकर आना है, फिर मैं तुम्हें वापस तुम्हारी दुनिया में भेज दूंगा। इसके बाद जिंदियाओ अपने जादू से मोस्टर को अपने कंट्रोल में भी ले लेता है ताकि अगर मोस्टर स्क्रॉल ना ला सके तो जिंदियाओ खुद उसे कंट्रोल करके स्क्रॉल ले सके। अगले दिन हम सभी बच्चों को देखते हैं जो नाटक की तैयारियां कर रहे थे। उन्होंने स्क्रॉल को स्टेज के नीचे ही छुपा दिया था। पो भी वहीं था। तभी मिस्टर ली और मिस्टर पिंक झगड़ा करने लग जाते हैं क्योंकि उन दोनों की आपस में नहीं बन रही थी। पो उन दोनों को रोकता है और उन्हें मिलजुल कर रहने के लिए कहता है, लेकिन वो नहीं मानते, जिससे पो उदास हो जाता है और वहां से चला जाता है। अगले दिन गांव के सभी लोग नाटक देखने के लिए आए थे। मिस्टर ली और पिंक भी वहीं थे। मिस्टर ली मिस्टर पिंक से कहते हैं कि मैं दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहता हूं, लेकिन मिस्टर पिंक ली से कहते हैं कि हम दोस्त नहीं हो सकते। फिर मिस्टर ली कहते हैं कि हम दोस्त नहीं हो सकते तो क्या हुआ, हम एक फैमिली है। मिस्टर पिंक भी अब मान जाते हैं। अब सभी बच्चे भी नाटक के लिए तैयार थे। सभी बच्चे स्टेज पर आ गए थे और अब मोस्टर का मास्क लगाकर पो को स्टेज पर आना था, लेकिन पो अपना मास्क लगाते वक्त घाटी से नीचे गिर गया था। सभी बच्चे पो के आने का इंतजार कर रहे थे। तभी वहां जिंदियाओ का मोस्टर आ जाता है। सभी लोग उसे पो समझते हैं और उसकी एंट्री देखकर तालियां बजाते हैं। बच्चे समझ जाते हैं कि मास्टर पो नहीं है, लेकिन सभी गांव वालों को नाटक देखने में मजा आ रहा था।
इसीलिए बच्चे किसी से कुछ नहीं कहते। तभी मोस्टर बच्चों को पकड़ने की कोशिश करता है, जिससे जिंग को गुस्सा आ जाता है और वो मोस्टर के पास उससे लड़ने के लिए जाती है, लेकिन मोस्टर उसे एक पंच मारता है और जिंग बहुत दूर जाकर गिर जाती है। यह देखकर फेंटोंग भी डर कर छिप जाता है। अब मोस्टर नुआई और बाओ पर अटैक करता है, लेकिन बाओ अपनी पावर से शील्ड बना लेता है और मोस्टर के अटैक को रोक देता है। सभी लोगों को लड़ाई देखने में बहुत मजा आ रहा था। अब मोस्टर फिर से बाओ के ऊपर अटैक करता है और बाओ को भी दूर फेंक देता है। अब बस नुआई बची थी। नुआई मोस्टर से लड़ने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसे भी मोस्टर अपने हाथों में पकड़ लेता है। मोस्टर नुआई से कहता है कि मुझे स्क्रॉल दे दो, नहीं तो मैं तुम्हें मसल दूंगा। नुआई उसे स्क्रॉल देने से मना कर देती है। अब मोस्टर नुआई को दबाने लग जाता है। फेंगटोंग ये सब देखकर घबरा जाता है। तभी उसकी पावर जाग जाती है और उसके हाथ में रेड फिनिश की सोर्स आ जाती है, जिससे वो मोस्टर का हाथ काट देता है और नुआई को छुड़ा लेता है। अब नुआई और फेंटोंग दोनों मिलकर मोस्टर से लड़ते हैं और फेंटोंग अपनी सोर्स से मोस्टर को बीच में से काट देता है। अब मोस्टर मर जाता है। उसे मरते हुए जिंदियाओ भी देख रहा था। मोस्टर की मौत से जिंदियाओ को बहुत गुस्सा आता है। वो जेट टस्क से कहता है कि अब समय आ गया है, मुझे पांडा गांव में जाकर वो स्क्रॉल लेकर आना होगा, नहीं तो सभी को मेरी असलियत का पता चल जाएगा। सभी गांव वाले मोस्टर को मरता हुआ देखकर बहुत खुश थे। वो सभी इसे एक नाटक ही समझ रहे थे। अब वो भी वहां गया था, लेकिन उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि सभी लोग इतने खुश क्यों हैं। अब हम ट्रेनिंग सेंटर में सभी को देखते हैं। तीन बच्चों को उनकी पावर्स को यूज करना आ गया था और उनकी पावर से स्क्रॉल का मैसेज दिखने लग गया था, लेकिन जिंग को अभी भी पावर्स का यूज करना नहीं आया था, इसीलिए वो मैसेज पूरा नहीं दिख रहा था। अब जिंदियाओ जेट टस्क को अपनी कहानी सुनाता है। वो उसे बताता है कि स्क्रॉल को खत्म करने के लिए मैं चार वॉरियर से लड़ा था, लेकिन उन्होंने स्क्रॉल को पवित्र कुएं में डाल दिया और मेरी ड्रैगन बॉडी से मेरी आत्मा को अलग कर दिया, लेकिन आत्माओं का क्लच नहीं होने की वजह से वो मुझे कैद नहीं कर सके और मैं भागकर अपने लिए नई बॉडी ढूंढने लगा। तभी मुझे ये बूढ़ी बॉडी मिली और अब इसी से मुझे काम चलाना पड़ रहा है। जिंदियाओ जेट टस्क से कहता है कि पो के स्क्रॉल पढ़ने से पहले मुझे वो स्क्रॉल उनसे लेना होगा, फिर मैं पो की एनर्जी भी छीन लूंगा। एक बार मुझे पो की एनर्जी मिल गई तो मैं बच्चों की भी एनर्जी छीन लूंगा। ट्रेनिंग सेंटर में सभी बच्चे और पो स्क्रॉल को पढ़ने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जिंग अपनी पावर्स का यूज नहीं कर पा रही थी, इसीलिए मैसेज पूरा दिखाई नहीं दे रहा था। पो जिंग से भी कोशिश करने के लिए कहता है, लेकिन उसकी एनर्जी बाहर नहीं आ रही थी, इसीलिए वो बहुत उदास हो गई थी। लेकिन पो उसे समझाता है कि एनर्जी है, कोई हलवा नहीं है जो दस मिनट में पक जाएगा। पो जिंग से कहता है कि तुम चिंता मत करो, तुम्हारी एनर्जी भी बाहर आ ही जाएगी। अब सभी बच्चों को गांव के खतरे की घंटी की आवाज आती है। वो समझ जाता है कि गांव पर हमला हुआ है और सभी बच्चों के साथ गांव की ओर भागता है। गांव में प्लम ब्लॉसम टेम्पल के मोंक पीका साधु आए थे, जो करतब बता रहे थे, लेकिन वो सभी को मारने लग जाता है। मिस्टर ली पो को रोककर उसे बताते हैं कि ये टेम्पल के मॉन्क्स हैं। पो रुक जाता है, तभी वहाँ जिंदियाओ भी आ जाता है। वो वहाँ टेम्पल का मेन मॉन्क बनकर जाता है, इसीलिए किसी को भी शक नहीं होता। पो भी उसे एक महान इंसान समझकर उसे अपना गांव दिखाता है। वो जिंदियाओ को लेकर अपने ट्रेनिंग सेंटर में भी जाता है। जिंदियाओ गांव में स्क्रॉल लेने के लिए गया था, इसीलिए वो सभी लोगों का ध्यान भटकाने के लिए पो से एक कुंफू मैच के लिए कहता है जो उसके और पो के स्टूडेंट के बीच होगा। पो मैच के लिए मान जाता है और सभी बच्चे भी मैच के लिए बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं। जिंदियाओ मैच के साथ दावत रखने के लिए भी कहता है। दावत की बात सुनकर पो भी बहुत खुश हो जाता है। तभी वहाँ मिस्टर पिंग और मिस्टर ली आ जाते हैं। वो दोनों फिर से झगड़ा कर रहे थे। पो उन दोनों से मैच के लिए मैनेजमेंट करने के लिए कहता है। पो मिस्टर ली को मैच की जिम्मेदारियां देता है और मिस्टर पिंग को दावत की जिम्मेदारियां देता है। अब पो सभी बच्चों को मैच में एनर्जी यूज करने के लिए मना कर देता है। जिंग पो की बातें सुन रही थी क्योंकि वो अपनी पावर्स को बाहर निकालने की कोशिश कर रही थी और बहुत उदास थी। पो जिंग को समझाता है कि तुम्हारी पावर्स का एक्टिव होना तुम्हारे हाथों में नहीं है, तुम बस अपना काम करती रहो, सही वक्त आने पर तुम्हारी पावर्स एक्टिवेट हो जाएगी। इसके बाद सभी बच्चे और पो गांव में चले जाते हैं। तभी जेड टस्क अपने साथियों के साथ ट्रेनिंग सेंटर में आ जाती है और वहां स्क्रॉल को ढूंढने की कोशिश करती है। गांव में मैच स्टार्ट होने वाला था और उससे पहले सभी खाना खाने के लिए बैठे थे। जिंदियाओ सभी की नजरों से बचकर पो के सूप में एक दवाई डाल देता है। पो उस सूप को पी लेता है जिससे उसके पेट में गड़बड़ होने लगती है। पो मैच को स्टार्ट करता है लेकिन तभी पो बेहोश हो जाता है। अब मिस्टर ली, मिस्टर पिंग और जिंदियाओ पो को एक माउंटेन हाउस में लेकर आ गए थे। वहाँ जिंदियाओ दोनों रेड से कहता है कि पो को किसी खाने से एलर्जी हुई है। जिंदियाओ मिस्टर ली को हिप्नोटाइज कर देता है और उनसे गांव में जाने के लिए कहता है। मिस्टर ली और पिंग वहां से चले जाते हैं। अब जिंदियाओ पो की एनर्जी हासिल करने के लिए उसके सपने में जाता है, जहां जिंदियाओ अपने ड्रैगन के रूप में पो की एनर्जी छीनने की कोशिश करता है। जेड टस्क को ट्रेनिंग सेंटर में स्क्रॉल नहीं मिला था, इसीलिए वो गांव में आ जाती है। गांव में कुंफू मैच चल रहा था, उसमें जिंदियाओ के स्टूडेंट्स पीका साधु पो के स्टूडेंट को बहुत बुरी तरह से हरा रहे थे। अब जिंग की लड़ने की बारी थी। जिंग स्क्रॉल को मिस्टर पिंग के ठेले पर रखकर लड़ने चली जाती है। जे टस्क ने भी स्क्रॉल को देख लिया था। जिंग अपने अपोनेंट से लड़ाई करती है, तभी उसका अपोनेंट कहता है कि तुम मुझे मारकर एक पॉइंट बना लो। जिंग ये सुनकर बहुत खुश हो जाती है और उसे एक पंच मार देती है, लेकिन ये चीटिंग देखकर बाकी पीका साधु भी जिंग को मारने के लिए आ जाते हैं। उन सभी को लड़ता हुआ देखकर पांडा बच्चे भी उनसे लड़ने लग जाते हैं। तभी जे टस्क वहां आकर ठेले पर से स्क्रॉल लेने की कोशिश करती है, लेकिन मिस्टर पिंग उसे रोक देते हैं। तभी स्क्रॉल भी ठेले से गिरकर एक टेबल के नीचे चला जाता है। अब जे टस्क मिस्टर पिंग को अपने पैर से दबाकर स्क्रॉल ढूंढने की कोशिश करती है, लेकिन मिस्टर पिंग चिल्लाते हैं।
जिसे सभी देख लेते हैं कि जेड टस्क मिस्टर पिंक को मार रही है, इसीलिए अब बच्चे और पीका साधु सभी जेड टस्क को रुकने के लिए कहते हैं, लेकिन वो नहीं रुकती और अपने साथियों को भी बुला लेती है। अब सभी बच्चे और पीका साधु साथ मिलकर उनसे लड़ने लगते हैं। लड़ते हुए मिस्टर पिंक का ठेला खाई में गिर जाता है और ब्लास्ट हो जाता है। अब जे टस्क के साथी सभी लोगों को मार रहे थे और ये देखकर जिंग की एनर्जी बाहर आ जाती है और वो अपनी पावर्स से सभी को रोक देती है और सबको शांत कर देती है। अब सभी हिरण वहां से चले जाते हैं। जिंदियाओ पो की एनर्जी लेने की बहुत कोशिश कर रहा था, वो पो को हरा देता है और उसकी एनर्जी लेने लगता है। तभी पो को किसी की आवाज सुनाई देती है जो पो से कहता है कि अपने अंदर छुपी हुई महाशक्ति को पहचानो और लड़ो। ये सुनकर पो अपनी एनर्जी से एक ब्लास्ट करता है और जिंदियाओ को हरा देता है। ब्लास्ट से जिंदियाओ भी घायल होकर बेहोश हो जाता है। पो अब जा गया था और अभी जो भी हुआ था पो उसे एक सपना समझ रहा था। पो जिंदियाओ को देखता है तो जिंदियाओ उसे बेहोश मिलता है, इसीलिए पो उसे उठाकर गांव में ले आता है, जहां जिंग अपनी पावर्स से जिंदियाओ को ठीक कर देती है। जिंदियाओ जिंग का शुक्रिया अदा करके वहां से चला जाता है। अब हमें जिंदियाओ को दिखाया जाता है जो जेड टस्क से स्क्रॉल के बारे में पूछता है। जेड टस्क को लग रहा था कि स्क्रॉल ठेले के साथ खाई में गिरकर खत्म हो गया था, इसीलिए वो जिंदियाओ से कहती है कि स्क्रॉल खत्म हो गया है। जिंदियाओ ये सुनकर खुश हो गया था, लेकिन स्क्रॉल बच्चों के पास था और वो अपने घर पर ही उसे खोलकर पढ़ लेते हैं, क्योंकि अब जिंग भी अपनी पावर्स यूज कर सकती थी। अब हमें पो को उसके डेड के साथ दिखाया जाता है। पो उन दोनों से कह रहा था कि वो सूप पीकर मेरी हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई थी। मिस्टर पिंक सूप का बाउल सूंघ कर बताते हैं कि सूप में जरूर किसी ने कुछ मिलाया होगा। तभी मिस्टर ली कहते हैं कि जिंग सम टंग पाउडर एक ऐसी दवाई है जिसे खाने के बाद भी आदमी की ऐसी हालत होती है जैसे पो की हुई थी। जरूर किसी ने इसे पो के सूप में मिलाया होगा। यह दवाई बहुत खतरनाक है, लेकिन पांडा गांव में किसी को यह दवाई बनानी नहीं आती है। जरूर इसे किसी टूलो लुओ वाले ने बनाया होगा। पो मिस्टर ली से पूछता है कि टूलो लुओ क्या होता है, तो मिस्टर ली बताते हैं कि टूलो लुओ एक मार्केट है और यहाँ से वहाँ तक जाने में पूरा एक दिन लगता है। अब वो वहाँ जाने की तैयारियां करता है क्योंकि उसे पता लगाना था कि उसके सूप में दवाई किसने और क्यों मिलाई थी। सभी बच्चों ने स्क्रॉल को पढ़ लिया था। उसमें लिखा था कि ड्रैगन मास्टर से सावधान, गोल्डन एनर्जी मिलने के बाद वो और भी खतरनाक हो गया है। उसे पवित्र कूप स्रोत चाहिए। हम उसे रोकने की पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन अगर वो जीत गया तो चारों तरफ अंधेरा फैल जाएगा। स्क्रॉल में लिखा था कि ड्रैगन मास्टर गोल्डन एनर्जी मिलने से काफी लालची हो गया था, इसीलिए उसे और एनर्जी चाहिए थी। चार वॉरियर उसकी शैतानी आत्मा पर काबू करने के लिए रूह के कलश का यूज करने वाले थे। इतना पढ़ने पर नुआई कहती है कि हमें यह सब मास्टर पो को बताना चाहिए, लेकिन तभी जिंग सभी से कहती है कि मास्टर पो के पास भी गोल्डन एनर्जी है, अगर वो भी शैतान बन गए तो।
दरअसल जब जिंग ने जिंदियाओ को ठीक किया था तो उसकी एनर्जी जिंदियाओ में भी चली गई थी, इसीलिए अब जिंदियाओ उसे कंट्रोल कर रहा था और जिंग की मदद से सभी बच्चों को पो से दूर करने की कोशिश कर रहा था। जिंग की बात सुनकर सभी बच्चों ने पो को स्क्रॉल के बारे में कुछ नहीं बताया। अब सभी बच्चे पो को देखते हैं जो सभी से छुपकर कहीं जा रहा था। बच्चे उसे रोकते हैं और उसे पूछते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं, लेकिन पो किसी को कुछ नहीं बताता और वहाँ से चला जाता है। असल में पो टुओ लुओ मार्केट जा रहा था। सभी बच्चे भी पो को बिना बताए उसके पीछे चले जाते हैं। रात को पो जंगल में सो जाता है। बच्चे भी थक गए थे, इसीलिए वो भी आग जलाकर सो जाते हैं। तभी जिंग को एक सपना आता है जिसमें पो सभी बच्चों को मार रहा था और कह रहा था कि यही मेरा असली रूप है। जिंग डर कर चिल्लाने लग जाती है। उसकी आवाज सुनकर सभी बच्चे जाग जाते हैं। वो सभी जिंग को जगाने की कोशिश करते हैं। तभी जिंग की आवाज सुनकर पो भी वहां जाता है। जिंग भी अब नींद से जाग जाती है, लेकिन उसे सामने पो दिखता है और वो उसे डर कर भागने लगती है। पो सभी बच्चों को बिना बताए उसके पीछे आने के लिए डांट रहा था। तभी नुआई कहती है कि हमें लगा कि एक अच्छा मौका है असली दुनिया में जाकर कुंफू सीखने का। बाओ कहता है कि ऐसे हम जल्दी सीख सकते हैं। अब पो भी उनकी बात मान लेता है और सभी को अपने साथ चलने की परमिशन दे देता है। अगले दिनों सभी टुओ लुओ मार्केट में आ गए थे। सभी बच्चे पो से पूछते हैं कि हम यहाँ क्या करने के लिए आए हैं। पो सभी को बताता है कि हमें यहाँ एल्केमिस्ट का टेंट ढूंढना है जिसने मुझे जहर दिया था। सभी बच्चे सुनकर हैरान हो गए थे क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि पो को जहर दिया गया था। अब वो सभी एक टेंट में जाते हैं जहां उन्हें मेमे दिखती है। मेमे वहां अपनी मसाज करवा रही थी। मेमे बच्चों और पो को देखकर चौंक जाती है क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि कोई उसे वहां देखे। पो मेमे से पूछता है कि क्या तुम एल्केमिस्ट का टेंट जानती हो? मेमे पो से कहती है कि मैं जानती हूँ, पर तुम बिना पहचान के वहां नहीं जा सकते हो। पो मेमे से कहता है कि तुम हमें वहां लेकर चलो, लेकिन मेमे पो को वहां लेकर जाने से मना कर देती है। पो मेमे से कहता है कि अगर तुम हमें वहां लेकर नहीं गई तो गांव में सभी को तुम्हारी खूबसूरती का राज पता चल जाएगा। पो का मतलब यह था कि वो गांव में सभी को बता देंगे कि मेमे टुओ लुओ में मसाज करवाती है। ये सुनकर मेमे डर जाती है और सभी को एल्केमिस्ट की दुकान पर लेकर जाने के लिए मान जाती है। मेमे सभी को एल्केमिस्ट की दुकान पर ले आई थी जहाँ की मालकिन एक आती थी। मेमे सभी को वहाँ छोड़कर चली जाती है। वो हाथी बहुत बड़ी थी, इसीलिए सभी उससे डरते थे। अब पो हाथी से उसके पुराने कस्टमर के बारे में पूछता है, लेकिन उसे कुछ भी बताने से मना कर देती है और अपनी डायरी को एक तिजोरी में रखकर उसमें ताला लगा देती है और चाबी को निकल जाती है। वो पो से कहती है कि मेरे लंच का टाइम है, मैं जा रही हूँ। वो वहाँ से बाहर चली जाती है। पो बच्चों को तिजोरी तोड़ने के लिए इशारा करता है और फिर वो भी हाथी के साथ बाहर चला जाता है। अब वो हाथी पो को एक सुनसान जगह पर लेकर आती है जहाँ हाथी के और आदमी भी छिपे हुए थे। हाथी सभी लोगों को इशारा करती है और वो सभी पो के ऊपर अटैक कर देते हैं। बच्चे भी तिजोरी को खोलने की कोशिश कर रहे थे। तभी जिनको वहां पर एक सच बोलने की दवाई मिलती है जिंग उस दवाई का यूज पो पर करने के लिए कहती है ताकि सभी को उसकी असलियत का पता चल जाए, लेकिन नुआई उसे डांट देती है और तिजोरी खोलने के लिए कहती है। अब बाओ तिजोरी खोलने के लिए दुकान में से बहुत सारी दवाइयों की शीशा लेकर आता है, लेकिन तभी उसका पैर फिसल जाता है और सारी शीशा नीचे गिरकर टूट जाती है और सभी दवाइयाँ मिल जाती है, जिससे वहाँ एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हो जाता है। वो सभी बुल्स से लड़ रहा था, तभी उन सभी को टेंट में से धुआं निकलता हुआ दिखता है और जोर से आवाज आती है। हाथी पो को वहीं छोड़कर दुकान की तरफ आ जाती है। वो वहां जाकर सभी बच्चों को मारने लगती है। तभी वहां पो आ जाता है और हाथी को मारता है, लेकिन वो नहीं रुकती है। तभी पो उसकी सूंड पकड़ लेता है और उसे तोड़ने की धमकी देता है। तब हाथी पो से कहती है कि मैं तुम्हें नाम तो नहीं बता सकती हूँ, लेकिन उसका पता लगाने का एक तरीका बताती हूँ। मेरे पास खतरनाक जादुई बूटियों का एक पैकेट है जिसे शहर के बाहर भेजना है। तुम उसे लेकर चले जाओ और जो भी उसे लेने आएगा वो तुम्हें तुम्हारे दुश्मन तक पहुंचा देगा। अब पो और सारे बच्चे उस पैकेट को बताई हुई जगह पर लटका कर छिप जाते हैं। तभी जेट टस्क वो पैकेट लेने आती है। पो और सभी बच्चे उसे पकड़ने के लिए उसके पीछे भागते हैं, लेकिन वो बचकर भागने लगती है। तभी फेंटोंग बाओ को जेट टस्क के ऊपर फेंक देता है और बाओ जेट टस्क को पकड़ लेता है। पो ने जेट टस्क को पेड़ से बांध दिया था। वो उसे पूछता है कि मुझे बता दो कि तुम किसके लिए काम करती हो, फिर मैं तुम्हें जाने दूंगा। लेकिन जेट टस्क उसे कुछ भी बताने से मना कर देती है। तभी जिंग जेट टस्क को सच बोलने वाली दवाई पिला देती है। अब जेट टस्क सभी को बताती है कि मैं ड्रैगन मास्टर के लिए काम करती हूँ। ये सुनकर सभी बच्चे पो की तरफ देखते हैं, लेकिन पो उन्हें कहता है कि यह झूठ बोल रही है, ये मेरे लिए काम नहीं करती। तभी जेट टस्क सभी से कहती है कि मैं पो के लिए नहीं, असली ड्रैगन मास्टर के लिए काम करती हूँ। जिंग की आंखों से जिंदियाओ भी ये सब देख रहा था। वो जेट टस्क से असली ड्रैगन मास्टर का नाम पूछता है। जेट टस्क नाम बताने वाली होती है। तभी जिंदियाओ जिंग के जरिए जेट टस्क को गायब कर देता है। अब सभी लोग जिंग से पूछते हैं कि तुमने ये सब क्यों किया, तो जिंग उनसे कहती है कि मुझे कुछ नहीं पता, मेरी पावर्स मेरे काबू में नहीं थी। अब सभी बच्चे जिंग से कहते हैं कि तुम्हारी वजह से वो भाग गई, लेकिन वो सभी को समझाता है कि कभी कभी हमारी पावर्स कंट्रोल से बाहर हो जाती है, इसीलिए जिंग को दोष मत दो। अब सभी मस्ती करते हैं और अखरोट से एक दूसरे को मारते हैं, लेकिन जिंग को अपने हाथ चमकते हुए दिखते हैं और उसकी अपनी पावर्स पर कोई कंट्रोल नहीं था, इसीलिए वो बहुत परेशान थी। अब सभी आगे बढ़ने लग जाते हैं। उन्हें रास्ते में एक रेस्टोरेंट दिखता है जहां बहुत सारे गुंडे मवाली एक दूसरे से लड़ रहे थे। पो जिंग को वहां आराम करने के लिए कहता है और सभी के लिए खाना ऑर्डर करता है। जिंग वहां पानी में अपना चेहरा धोती है। तभी जिंदियाओं से सभी को पल्म ब्लॉसम मंदिर में लाने का ऑर्डर देता है। वेटर सभी के लिए लकड़ी के कीड़ों का सूप लेकर आई थी, लेकिन पो को अच्छा नहीं लगा।
और उसने सभी को सूप पीने से मना कर दिया। अब वो सभी वहाँ बैठे थे और जिंग के ठीक होने का इंतजार कर रहे थे। वहाँ एक मुर्गा भी अपने दो पिग साथियों के साथ बैठा था। वो गुंडों में अपना नाम फेमस करवाना चाहता था, इसीलिए वो किसी को ढूंढ रहा था जिससे वो लड़ सके। तभी उसकी नजर पो के ऊपर जाती है। वो पो को पहचान जाता है और उसके पास जाकर उसे लड़ने के लिए चुनौती देता है। पो उसे लड़ना नहीं चाहता था, इसीलिए वो सभी से कहता है कि मैं ड्रैगन मास्टर जैसा दिखता हूँ, लेकिन मैं वो नहीं हूँ, मैं तो एक आम पांडा हूँ। ये सुनकर वो मुर्गा वहाँ से चला जाता है। लेकिन तभी जिंग वहाँ आकर सभी से कहती है कि हमें पल्म ब्लॉसम टेम्पल की ओर जाना है। वो वहाँ आकर कीड़ों का सूप भी पी लेती है। सभी उसे ऐसा करते हुए देखकर चौंक जाते हैं। जिंग पो से कहती है, मास्टर पो, अब हमें यहाँ से निकलना चाहिए। ये बात वो मुर्गा भी सुन लेता है और समझ जाता है कि पो ने उनसे झूठ बोला था, ये ड्रैगन मास्टर ही है। अब वो सभी पो से लड़ने लग जाते हैं और पो के मुंह पर सूप का बाउल लगा देते हैं, जिससे पो की आंखों में मिर्ची लग जाती है। अब सभी बच्चे उससे लड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन बच्चे उन पिग्स को नहीं हरा पाते हैं। जिंदियाओ भी ये सब देख रहा था, वो टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता था, इसीलिए जिंदियाओ जिंग की मदद से सभी को हरा देता है। अब सभी वहां से निकलकर पल्म टेम्पल की तरफ निकल जाते हैं, लेकिन रेस्टोरेंट के सभी लोग भी पो और बच्चों के पीछे उन्हें किडनैप करने के लिए जाते हैं, क्योंकि पो एक बहुत मशहूर आदमी था। सभी पांडा जंगल से निकल रहे थे, जिनकी तबीयत खराब थी। तभी बाओ को पल्म टेम्पल दिखता है। वो सभी टेम्पल को देखकर बहुत खुश होते हैं। तभी वहाँ मुर्गा अपने पिग्स के साथ आ जाता है। मुर्गे के साथ बाकी गुंडे भी थे, वो सभी पो से लड़ने लग जाते हैं। तभी वहाँ पीका साधु आकर सभी को बचा लेते हैं। जिंदियाओ सभी पांडास को अपने टेम्पल में ले आता है। फेंटोंग जिंदियाओ से कहता है कि जिंग की तबीयत खराब है, इसलिए जिंदियाओ जिंग को पीका साधु के साथ इलाज के लिए भेज देता है। जिंदियाओ पो को भी एक रूम में आराम करने के लिए कहता है। जिंदियाओ बाहर आता है तो उसे पीका साधु दिखाई देते हैं, जो मुर्गे और पिग्स को पकड़ कर ले आए थे। वो जिंदियाओ से पूछते हैं कि हम इन घुसपैठियों का क्या करें, तो जिंदियाओ उन सभी को अपने पेयर रूम में लेकर जाने के लिए कहता है। इसके बाद हम सभी बच्चों को देखते हैं जो एक रूम में सो रहे थे। जिंग यहाँ नहीं थी क्योंकि वो दूसरे रूम में थी। जे टस्क वहाँ से निकल रही थी। तभी नुआई को उसकी परछाई दिख जाती है। वो बाओ और फेंटोंग को जगाती है और परछाई का पीछा करती है। पो को भी भूख की वजह से नींद नहीं आ रही थी, इसलिए वो भी खाना ढूंढने के लिए बाहर आ जाता है। पो कैंटीन को ढूंढ रहा था, तभी वो जिंदियाओ के उस रूम में चला जाता है जहां उसने अपनी पेंटिंग्स बना रखी थी और साथ में अपनी पूरी कहानी भी लिख रखी थी। पो पेंटिंग्स देखकर और कहानी को पढ़कर समझ जाता है कि जिंदियाओ ही वो आदमी है जो उन्हें मारकर उनकी एनर्जी लेना चाहता है। वहां लिखा हुआ था कि जैसे जिंदियाओ सभी चार वॉरियर्स की एनर्जी को ले लेगा, वो फिर से अपनी असली ड्रैगन वाली बॉडी में आ जाएगा। पो ये सब देखकर डर जाता है और वहां से भागकर बच्चों के रूम में आता है, लेकिन उसे वहां कोई नहीं दिखता। तभी जिंग वहां आती है। पो उससे बाकी बच्चों के बारे में पूछता है, लेकिन उसे भी पता नहीं था कि बाकी सब कहाँ है। नुआई बाओ और फेंटोंग परछाई का पीछा करते हुए जेटस्क को देख लेते हैं और उसे रोकने के लिए उसके आगे चले जाते हैं, लेकिन जेटस्क वहाँ अकेली नहीं थी, वो सभी बच्चों को पकड़ लेती है। पो और जिंग अब बाकी बच्चों को ढूंढ रहे थे, तभी उन्हें जिंदियाओ दिखता है जिसने मुर्गे और उसके पिक्स को बांध रखा था और उनकी एनर्जी लेने वाला था। तभी वहाँ पो आ जाता है और उनकी रस्सियों को खोलकर उन्हें भगा देता है। अब जिंदियाओ जिंग के ऊपर अपना जादू करता है और उसे फिर से अपने वश में कर लेता है। जिंग पो को मारने लगती है। पो जिंग से कहता है कि मैं तुमसे नहीं लड़ूंगा, मैं तुम्हें नहीं मार सकता। जिंग पो को मारती हुई एक गड्ढे में गिरा देती है जिसके बीच में एक बहुत गहरी खाई का गेट खुलता है। पो उसमें गिरने वाला था लेकिन वो बच जाता है। पो जिंग को होश में लाने की कोशिश करता है लेकिन जिंदियाओ बहुत पावरफुल था, इसीलिए जिंग होश में नहीं आती है। पो जिंग को होश में लाने के लिए उससे बातें करता है, तभी उनकी बातें नुआई सुन लेती है। जे टस्क नुआई बाओ और फेंटोंग को बांधकर कहीं ले जा रही थी। बाओ वहां से भागने के लिए अपने अखरोट जमीन पर गिरा देता है और वहां से भागने लगता है। सभी हिरण अखरोट से फिसल कर गिर जाते हैं और बच्चों को नहीं पकड़ पाते। सभी बच्चे वहां से भागकर पो की आवाज की तरफ आते हैं। जिंदियाओ पो की एनर्जी लेना चाहता था लेकिन पो से कहता है कि तुम मुझसे मेरी एनर्जी नहीं छीन सकते हो। जिंदियाओ पो से कहता है कि मैं नहीं छीन सकता हूँ, लेकिन जिंग तो छीन सकती है। अब जिंग पो की एनर्जी को अपने अंदर खींचने लगती है और उसे जिंदियाओ को दे देती है। सभी बच्चे भी वहां गए थे लेकिन उनके कुछ करने से पहले ही जिंदियाओ पो को खाई में फेंक देता है। इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। गाइस अगर आप इसका अगला पार्ट भी देखना चाहते हैं तो मुझे comment में जरूर बताना और इस वीडियो का फाइव के लाइक एम जरूर पूरा कर देना। मिलते हैं इसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.
Guys अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.